हम लोग का पहला टॉपिक है Business Organization. मैं उसके अंदर जो राइटअप मैंने लिखा उसमें नहीं जा रहा हूं, एक जनरल डिस्कशन कर रहे हैं, what is Business Organization. एक बार Business Organization भूल जाते हैं, what is an organization. Organization का मतलब there are some persons coming together for their own personal goals, which is collective goals. To achieve those goals they are coming together. जैसे मेरा ऑर्गेनाइजेशन है Saraf Academy, Saraf Gurukul private limited, उसमें मैं हूं, मेरी वाइफ है, अकाउंटेंट है दो, दो काउंसलर हैं, दो एडमिनिस्ट्रेटिव पर्सन है, दो सॉफ्टवेयर वाले पर्सन है, दो पियोन है, और मान लीजिए ड्राइवर वगैरह को भी, सॉफी को बात करेंगे वो भी है। यानी कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में ये पंद्रह बीस लोग हैं। हर आदमी अपने अपने एरिया में माहिर है। मेरा माहिरता है educated professional person, have deep knowledge of the subjects and all that. Accountant, उसका काम है अकाउंट्स, ट्रांजैक्शन रिकॉर्डिंग करना, जीएसटी भरना, रिटर्न लगाना, ये सब करना। जो काउंसलर है उसका काम है आप लोगों से बात करना, इंक्वायरी को इंफॉर्मेशन देना, मेल डालना, उनको समझाना, मेरे से पूछना सर इसको क्या बोलना है नहीं बोलना है। जो लोग एडमिन स्टाफ है उनको पूरा बिजनेस को संभालना, कोई मार्केटिंग है, कोई डिजाइनिंग है, ये सारी चीजें देखना। पियोन है, जो लोग काम करते हैं उनको चाय पानी नाश्ता देना, इधर उधर सामान लाना। जो ड्राइवर उसका काम है गाड़ी चलाना, ये सब अलग अलग लोग हैं। क्या ये कोई भी काम कोई आदमी अकेले कर सकता है? नहीं कर सकता। आता है तो भी नहीं कर सकता, because आपके पास हाथ दो ही हैं, आपके पास टाइम रिसोर्सेस लिमिटेड है, तो आप सारा काम खुद नहीं कर सकते। और भूल जाइए मेरे को, रिलायंस है, आईटीसी है, कोई भी कंपनी है, हजारों लोग काम करते हैं। हमारे से बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स है, प्रोडक्शन, सेल वगैरह। जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन मतलब बहुत सारे लोग एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। क्या काम? गुड्स बनाना, सर्विस देना, ट्रेडिंग करना, कुछ भी काम कर रहे हैं। उस काम जो आउटपुट है, मान लीजिए हमारे यहां ट्रेनिंग क्लासेस है, तो मैं थोड़ी ना बोल रहा हूं सारे लोग पढ़ा रहे हैं, लेकिन ये ट्रेनिंग क्लासेस आपको ट्रेनिंग मिल पा रही है जब सारे लोग मिलकर काम कर रहे हैं। सबको ही अपना अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हैं, सबको ही अपना अपना काम कर रहे हैं, तब हम लोग अपना प्रोडक्ट और सर्विसेज दुनिया को ऑफर कर सकते हैं। उससे मेरा ऑब्जेक्टिव, मेरा इंटरेस्ट, मेरा ऑब्जेक्टिव, मेरा टारगेट जीवन का पूरा हो रहा है, मेरी स्टाफ का भी पूरा हो रहा है, सभी लोगों का पूरा हो रहा है। मेरा ऑब्जेक्टिव है प्रॉफिट ज्यादा हो, स्टूडेंट ज्यादा आए, रेवेन्यू ज्यादा हो, स्टूडेंट लोग पास हो। मेरे स्टाफ का ऑब्जेक्टिव आपके पास होने से नहीं है, उनको सैलरी ज्यादा मिले, उनको इंसेंटिव मिले, उनको टाइम कम लगे, जो सबका अपना अपना ऑब्जेक्टिव है।
और सबको ही अपना अपना काम, अपना अपना रिसोर्सेस लगाकर ऑर्गेनाइजेशन को आगे ले जा रहे हैं। ये ऑर्गेनाइजेशन मेरी तो कंपनी, बहुत सारा इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन है, एंटरप्रेन्योर ऑर्गेनाइजेशन, कोई एक पर्सन है, कंपनी वगैरह नहीं बनाया, उसके अंडर भी बहुत सारे लोग काम करते हैं। मेरा कंपनी है फिर भी एक एंटरप्रेन्योरियल टाइप ही है, सारे लोग मेरे अंडर काम कर रहे हैं। आप मान लीजिए कोई क्लब है, सोसाइटी है, मान लीजिए समझ रही, मान लीजिए कलकत्ता में बीआरसी क्लब, तो बीआरसी क्लब का अगर आप मेंबर हैं और भी मेंबर्स है क्लब में, सब लोग क्लब में जाते हैं, खेलते हैं, खाना वाना खाते हैं, आप इंजॉयमेंट करते हैं, क्लब में हम लोग जाते हैं, तो हम लोग क्लब में क्लब का मेंबरशिप देते हैं, क्लब का इनिशियल रजिस्ट्रेशन फीस देते हैं, फिर क्लब फंक्शन कर रही है सभी मेंबर्स लोग को सेटिस्फाई करने के लिए। मान लीजिए कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट का कोई कंपनी है, मान लीजिए ONGC, oil and natural gas corporation, या कोई भी गवर्नमेंट का इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट का सेल्स टैक्स डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट का पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज, गवर्नमेंट का पुलिस, वो कोई भी, वो भी तो ऑर्गेनाइजेशन है। उनका काम है हम लोगों का जो टैक्स फैक्स से कलेक्शन आया उससे उस ऑर्गेनाइजेशन को रन करना, ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव को पूरा करना। बहुत सारे दुनिया में नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब गवर्नमेंट का काम प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। मान लीजिए इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना केवल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, हमारी आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो उसके लिए एक एनजीओ बना है, वो एनजीओ इन्वायरमेंट के बारे में ध्यान देता है, वो एनजीओ इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए लोगों से डोनेशन लेता है, इन्वायरमेंट को रोकता है, ठीक करता है, वो ऐसा करता है, पेड़ लगाता है वगैरह, बहुत सारा, बहुत तरह तरह की ऑर्गेनाइजेशंस दुनिया में है। वो ऑर्गेनाइजेशन नहीं होते तो ये दुनिया में बिजनेस नहीं होता, ग्रोथ नहीं होती। ऑर्गेनाइजेशन मतलब बहुत सारे लोगों का मिलन, एक साथ मिलकर काम करेंगे, सब कोई अपना अपना ऑब्जेक्टिव पूरा करेंगे, सब कोई एक कॉमन गोल के लिए काम करेंगे, सबका अपना अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा और सारे रिसोर्सेस लेकर सबको ही मिलकर काम करेंगे, जिससे कि हम लोग सबका ऑब्जेक्टिव पूरा कर पाए। उसको हम लोग बोलते हैं Business Organization. बिजनेस करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया। ये ऑर्गेनाइजेशन का पर्पस क्या है? पर्पस ये है कमती रिसोर्सेस में बड़ा ऑब्जेक्टिव पूरा करना, कमती टाइम में बड़ा ऑब्जेक्टिव अचीव करना, कम रिसोर्सेस लगाकर, कम पैसे लगाकर बड़ा ऑब्जेक्टिव अचीव करना। जो चीज किसी दूसरे से संभव नहीं है वो हमें अचीव करना है। ऑर्गेनाइजेशन चाहे एंट्रीप्रेन्योरियल हो, चाहे पार्टनरशिप हो, चाहे गवर्नमेंट हो, चाहे नॉन गवर्नमेंट हो, चाहे कोऑपरेटिव सोसाइटी हो, कोई भी हो, सभी ऑर्गेनाइजेशन का ये पर्पस है। और वर्ल्ड में सारा बिजनेस, वर्ल्ड में सारी economy, Indian economy, US, UK economy, सब ये ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के ऊपर ही चल रही है।
तो आपको एक इंट्रोडक्शन दिया गया है कि ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है, Business Organization का मतलब क्या है, उसका पर्पस क्या है, Business Organization कितने कितने तरह का होता है, वो जो अलग-अलग तरह का ऑर्गेनाइजेशन उसमें ओनर कौन है, उसमें जो बिजनेस को कंट्रोल करता है वो लोग कौन है, वो ऑर्गेनाइजेशन का बेसिक पर्पस क्या है, not for profit oriented organisation, profit oriented organisation, अलग-अलग तरह के ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर होते हैं, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन का अलग-अलग रिक्वायरमेंट क्या है, उनको क्यों बनाना पड़ता है। इसका कोई लॉ नहीं है कि Indian Companies Act, US law, UK law, this is not law, common general common sense. तो जब हम लोग सीमा में केस स्टडी का एग्जाम देते हैं, इतना कॉमन सेंस हम लोग में है। इसके लिए ऐसा नहीं है कि मेरे को इवन लाइन बाय लाइन पढ़ना है तो ही मेरे को ये कॉमन सेंस डेवलप होगा। तो जब आप इवन सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, चाहे ACCA के लिए bt, आपको 70-80% चीजें कॉमन सेंस से ऑलरेडी आती हैं। हाँ, आप कोई किताब खोलेंगे, लाइन पढ़ेंगे, सेंटेंस, हो सकता है वो सेंटेंस लाइन आपको वैसे कॉमा फुल स्टॉप नहीं आता, मेरे को भी नहीं आता, आपको क्या आएगा। हर आदमी का अपना तरीका है चीज को बोलने का, समझाने का। That doesn't mean that book is right and we are wrong. We are also right. We have a different way of explaining the thing. सीमा की स्टडी हम यही करने वाले हैं, because बहुत सारे स्टूडेंट जो लोग इवन नहीं पढ़े हैं, बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो डायरेक्टली केस स्टडी का एग्जाम देने वाले हैं। ऐसा नहीं कि इवन नहीं पढ़े फेल हो जाएंगे, लेकिन अगर वो ट्वेल्थ पास आउट है उनका नॉलेज गैप रह जाएगा। जो लोग एक्सपीरियंस होल्डर है उनके लिए अलग है, लेकिन जिनको लिफ्ट नहीं यूज करनी है, स्टेयर केस यूज करना है, वो भी लिफ्ट यूज कर रहे हैं, तो वो गड़बड़ है। तो इन that case आपका नॉलेज गैप होगा, जिससे प्रॉब्लम जरूर अराइज होगी जिंदगी में। यानी कि यहां पर चैप्टर में यह लिखा हुआ है कि भाई ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है, what is an organization, why they are required, what they do, and different types of organization, private, public, not for profit, cooperative, NGOs. तो ऑर्गेनाइजेशन आर सोशल अरेंजमेंट्स। अगर ऑर्गेनाइजेशन है तो सोसाइटी है, समाज है। कोई कंपनी में 10 लोग काम कर रहे हैं, कोई इंटरप्रेन्योरियल में 50 लोग काम कर रहे हैं, पार्ट सब कोई। जब हम लोग कहीं पर काम करते हैं, मान लीजिए मेरे ऑफिस में 10-12 लोग हैं, किसी का बर्थडे आता है, एक दूसरे के साथ सेलिब्रेट करते हैं, तो एक सोशल सोसाइटी डेवलप होती है ना। बहुत जरूरी है समाज को डेवलप करना। सो ऑर्गेनाइजेशन और social arrangements for the controlled performance. Organisation का एक टारगेट है, 2023 के लिए हमारा टारगेट है, इतना सेल होना चाहिए, इतना स्टूडेंट आना चाहिए, स्टाफ लोग को इतना सैलरी मिलना चाहिए, इतना इंसेंटिव मिलना चाहिए, सबका टारगेट है। वो कंट्रोल्ड पर वो हमें अचीव करना होगा विथ कलेक्टिव गोल्स। ये डिफाइन किया मैंने नहीं, ये मिस्टर बी एच ने डिफाइन किया है, काम नहीं है किसने डिफाइन किया। आप किसी और का डिफिनेशन लिख दीजिए। ACCA ने, सीमा ने ये डिफिनेशन लिखा, मैंने छाप दिया वहां से, यहां पर इसको बांट दिया कि the three aspects of Business organization, collective goals, controlled performance, social arrangements. Why do we need organization? For sharing skills and knowledge. मेरे यहां तो मान लीजिए बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन में कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कोई आईटी पर्सन है, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई कुछ है, अलग-अलग लोग अपने अपने स्किल का योगदान कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। स्पेशलाइज, मैं स्पेशलाइज करता हूं अकाउंट्स और फाइनेंस में, कोई स्पेशलाइज करता है इंजीनियरिंग में, कोई स्पेशलाइज करता है मार्केटिंग में, अलग-अलग एमबीए होता है ना, specialization and pooling those resources together to get the collective objectives under controlled environment. The different types of organizations, the whether you say commercial or business organization, अलग-अलग तरह के होते हैं। Different organization have different goals. We can therefore classify them into several different categories. हम लोग बोल रहे हैं कि ऑर्गेनाइजेशन में सोल ट्रेडर भी है, पार्टनरशिप भी है, कंपनी भी है। कंपनी के अंदर दो तरह की कंपनी होती है, private limited company, public limited company. दोनों ही लिमिटेड है, बट उनमें डिफरेंस क्या है? सोल ट्रेडर मतलब एक आदमी है जो ओनर है, ये नहीं कि वो अकेला काम कर रहा है और स्टाफ वगैरह है, लेकिन जो पर्सन ओनर है वही बिजनेस मैनेज कर रहा है। जबकि अगर आप कंपनी वगैरह में बोलेंगे, मान लीजिए रिलायंस है, ओनर मैं भी हूं, मेरे पास भी शेयर है, लेकिन रिलायंस का बिजनेस मैं नहीं मैनेज कर रहा, डायरेक्टर्स मैनेज कर रहे हैं, मैनेजर मैनेज कर रहे हैं जिनको मैंने अपॉइंट किया है, मैंने नहीं, बहुत सारे शेयर होल्डर ने। तो सोल ट्रेडर में जो ओनर है वही बिजनेस भी मैनेज करता है। सोल ट्रेडर अकेला ओनर होता है। अगर बिजनेस में कोई प्रॉब्लम होती है तो सोल ट्रेडर पर्सनली रिस्पॉन्सिबल है। मान लीजिए किसी सोल ट्रेडर का बिजनेस में 50 लाख का लॉस हो गया और सोल ट्रेडर ने बिजनेस में 10 लाख रुपए लगाए थे, 40 लाख एक्स्ट्रा सोल ट्रेडर को अपने घर से देना होगा। Business and businessman is not separate in sole trader. Partnership में भी, पार्टनरशिप में पार्टनर मतलब एक से ज्यादा, 2 3 4 5, वो सब लोग पर्सनली लाइबल है पार्टनरशिप का बिजनेस के लिए। अभी दुनिया में अलग अलग खुल गया है लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप, मतलब पार्टनरशिप के भी अंदर ऐसा होने लगा है इंडिया में, यूके में, यूएस में, सारे वर्ल्ड में खुल गया है एलएलपी, कि आप अगर पार्टनर है, आप पार्टनरशिप के लाइबिलिटी के लिए पर्सनली रिस्पॉन्सिबल नहीं। लेकिन पहले तो ऐसा नहीं होता था, 2-4 साल पहले तो partnership just like sole trader. यहां पर नॉर्मली दोनों जगह जो ओनर है वही बिजनेस मैनेज कर रहा है, लेकिन कंपनी के अंदर ओनर अलग है, बिजनेस को संभालने वाला आदमी अलग है। कंपनी दो तरह की होती है, मेरी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, मतलब मेरी कंपनी का शेयर मेरे पास, मेरी वाइफ के पास है, किसी के पास नहीं है। हम लोग पब्लिक में शेयर नहीं दे सकते। लेकिन public company Reliance ITC share दुनिया के पास है, पब्लिक के पास है।
Public limited company share market में लिस्टेड है, सारी पब्लिक लिमिटेड नहीं, बहुत सारी पब्लिक लिमिटेड कंपनी का एसेट्स बिजनेस बहुत बड़ा है, प्राइवेट कंपनी का छोटा है, लेकिन दोनों कंपनी में जो लोग शेयर होल्डर है उनका लाइबिलिटी लिमिटेड है। जैसे Saraf Academy, Saraf गुरुकुल मेरी कंपनी है, Saraf Academy brand name, Saraf Gurukul private limited, उसमें मेरे पास शेयर है, वो शेयर का जो पैसा है मैंने कंपनी को दे दिया है, यानी कि अगर कंपनी में कोई लॉस होता है, मैं पर्सनली कंपनी की लाइबिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं हूं, जबकि सोल प्रोपराइटरशिप पार्टनरशिप में हूं, पार्टनरशिप में एलएलपी है तो नहीं हूं, कंपनी में तो कभी भी नहीं हूं। लिमिटेड लाइबिलिटी मतलब योर वैल्यू ऑफ शेयर, तो ना तो रिलायंस ना सराफ गुरुकुल दोनों में मैं लाइबल नहीं हूं। इंडिया में हम लोग बोलते हैं प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के नाम के आगे, जैसे हम लोग लिखते हैं Saraf Gurukul private limited, Saraf Gurukul private limited. UK में हम लोग बोलते हैं कि जो पब्लिक लिमिटेड है, पब्लिक लिमिटेड नॉट प्राइवेट, उसके सामने लिखा जाता है पीएलसी। जैसे मान लीजिए रिलायंस, तो यूके में लिखा जाएगा रिलायंस पीएलसी, पीएलसी, पीएलसी मतलब प्राइवेट लिमिटेड, माने पब्लिक लिमिटेड कंपनी। इंडिया में प्राइवेट के सामने प्राइवेट लिखना जरूरी है, यूके में पब्लिक के सामने पब्लिक लिखना जरूरी है, जो भी है। तो ये अलग-अलग टाइप का Business Organization है। Sole trader owned and done by one person, the owner is legally liable, that means not separate from the business liability. Partnership owned by more or one person, traditionally partnership do not have a separate legal liability, मतलब पार्टनरशिप का लायबिलिटी पार्टनर रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन दुनिया में लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप बनने लगा है, एलएलपी। इंडिया में भी बनता है, यूके में भी बनता है। लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी है, कंपनी है as a separate legal entity to its owners who are own as shareholders. The owner's liability is limited to the amount they have invested in the company. In the UK there are two types. In India also there are two types of limited company. Private limited with limited after their name. लेकिन इंडिया में प्राइवेट लिमिटेड के लिए प्राइवेट वर्ड होना जरूरी है, यूके में खाली लिमिटेड, और पब्लिक लिमिटेड के लिए यूके में पीएलसी वर्ड होना जरूरी है, इंडिया में नहीं। Reliance limited, Reliance public limited बोलना जरूरी नहीं है, उल्टा है इंडिया में। बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट के लिए नहीं बने हैं। स्कूल है, कॉलेज है, हॉस्पिटल है, क्लब है, चैरिटी है, सोसाइटी है। हमारी बिल्डिंग में सोसाइटी है, हमारी बिल्डिंग का एक सोसाइटी बना है, वो सोसाइटी का काम प्रॉफिट कमाना नहीं है, बिल्डिंग का काम देखना है, बिल्डिंग का मेंटेनेंस कलेक्ट करना है, बिल्डिंग के बारे में सोचना है, क्लब है, तो ये सब नॉन प्रॉफिट ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशन है। Saraf Gurukul profit oriented.
ACCA institute profit non profit oriented, Seema institute not for profit oriented, education, school, hospital, club, society, ये सब not for profit oriented organisation है। हॉस्पिटल का काम है पेशेंट को ठीक करना, काउंसिल का काम है काउंसिल के जो मेंबर्स है, जो पर्पस है उनको फुलफिल करना, गवर्नमेंट का काम है गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव पूरा करना, चैरिटी का काम है भलाई का काम करना। Which three of the following are not for profit? School not for profit, medical research not for profit, local publicly funded hospital not for profit, sole trader profit, private limited company profit, local government not for profit. Public versus private, आप ऐसा समझिएगा, मान लीजिए हमारी बिल्डिंग में सोसाइटी बनी है, वो सोसाइटी पब्लिक है कि प्राइवेट है? पब्लिक मतलब जिसपे गवर्नमेंट का कंट्रोल है, प्राइवेट मतलब जिसपे गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है। तो हमारी जो सोसाइटी है बिल्डिंग की वो प्राइवेट है, लेकिन वो नॉट फॉर प्रॉफिट है। सोसाइटी इसलिए नहीं है कि प्रॉफिट कमाना है। Saraf Academy प्राइवेट है लेकिन वो प्रॉफिट ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन प्राइवेट के अंदर भी not for profit oriented organisation होते हैं। प्राइवेट के अंदर भी एनजीओज होते हैं, non government organisation for environment, for safety and all that. Public के अंदर तो सारे ही गवर्नमेंट है, प्राइवेट के अंदर profit oriented, non profit oriented दोनों है। Public sector government owned for basic amenities like military, transport, this, education, health care. लेकिन प्राइवेट के अंदर, प्राइवेट के अंदर run by private like me, Saraf Academy, और may be run by private for community purpose, for charity and all that. Within these both profit seeking, non profit seeking are there. Non government organisation, मान लीजिए बड़ा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है वर्ल्ड में, Red Cross, Green Peace, Amnesty International, इनका काम है दुनिया की भलाई करना। ग्रीन पीस का एनवायरमेंट, रेड क्रॉस का कोई नेचुरल कम्युनिटी, एमनेस्टी कुछ अलग पर्पस, ये बहुत बड़ा बड़ा, इनका इनकम एक कंट्री का इनकम से ज्यादा है, डोनेशन इतना आता है। These are non government organi-, non government मतलब गवर्नमेंट का काम ये non government organisation, private organisation पूरा करते हैं। वर्ल्ड में भी है, इंडिया में भी है, स्टेट लेवल पे भी, सब जगह है। कोऑपरेटिव सोसाइटी मतलब हमारी बिल्डिंग का सोसाइटी, क्लब। कोऑपरेटिव सोसाइटी का काम जो मेंबर्स है उनके बेनिफिट के लिए मेंबर्स लोग काम करेंगे, but it is not for profit making. कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को कैसे कैसे डेफर कर सकते हैं, हम लोग बोल सकते हैं कि ओनरशिप किसके हाथ में है, कंट्रोल कौन करता है। हम लोग बोल सकते हैं कि प्रॉफिट ओरिएंटेड है कि नॉट फॉर प्रॉफिट ओरिएंटेड है। हम लोग बोल सकते हैं कि साइज बड़ा है कि छोटा है। हम लोग बोल सकते हैं कि उसके पास पैसा कहां से आता है, मनी कहां से आता है। डिफरेंट डिफरेंट बातें हम बोल सकते हैं।
That is just ऐसे ही एक list the organisations how they are different, छोटा सा टॉपिक है which is talking about what is business organization, what are the different types of business organizations in India or anywhere in the world, why they are, what is the purpose. अगर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता, ये वर्ल्ड में बिजनेस नहीं होता, ये वर्ल्ड ओपन इकोनॉमी नहीं बनता, ये वर्ल्ड में जीडीपी वगैरह ये सब कुछ नहीं होता, ये वर्ल्ड ग्रो नहीं करता, इतने सारे जो डेवलपमेंट्स वगैरह हो रहे हैं वो कभी नहीं होते, हम लोग एक दूसरा का कोई किसी का हेल्प नहीं करता। तो it is for social purpose, for a collective purpose an organisation is required. That organization may be entrepreneur, may be partnership, may be company, may be profit oriented, not profit oriented, cooperative society, NGO, कुछ भी हो सकता है। सबका पर्पस एक ही है, पैसे अलग-अलग तरह से आते हैं और अलग-अलग पर्पस फुलफिल किया जाता है। That is called business organisation. तो वो लोग सब्जेक्ट को चालू करने के पहले आपको ऑर्गेनाइजेशन का फील दे रहे हैं। क्यों? जब आप आगे के जो भी टॉपिक पढ़ेंगे, ऑर्गेनाइजेशंस का ये जो क्लासिफिकेशन है वो आपको हर जगह काम आएगा, इसलिए उन्होंने सिलेबस में डाला है। मैंने इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं किया, आप इसको एक बार गो थ्रू करिएगा, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस करेंगे एग्जाम किट में जाकर, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। और अगर फिर भी कोई भी डाउट कुछ भी हो, आप मेल डालिए, हम लोग नेक्स्ट क्लास में जब मिलेंगे हम लोग बात करेंगे। आप अगर नहीं रुक सकते, बहुत ही जल्दी है, आप व्हाट्सअप कर दीजिए, कॉल कर लीजिए, मैं हेल्प कर दूंगा। मैं अगर कॉल नहीं उठा रहा हूं, थोड़ा धीरज रखिए, मैं बात कर लूंगा। कोई टेक्निकल क्वेरी वगैरह है, आप टीम से बात करेंगे, मेल करेंगे, हो जाएगा। अपना फोकस के साथ आगे बढ़िए, कोई प्रॉब्लम नहीं। 2023 चालू हुआ है, हमें कुछ अचीव करना है, 23 में कुछ करना है, कुछ करके जाना है हमें, ये सोच कर आगे बढ़िए, एकदम कमिटेड। कोई करे या ना करे, अपना काम करिए। That's my advice. और wherever any help is required, I am always available, that I can say. So कल हम लोग सीमा के लिए सुबह मिलेंगे, केस स्टडी की क्लास और ACCA की क्लास और सीमा की जो कॉमन क्लास है वो फ्राइडे दोपहर में 1 बजे। उसके लिए आपके लिए पास लिंक जाएगा कल शाम तक। कल शाम तक नेक्स्ट क्लास का लाइव क्लास का लिंक, वेनेसडे की क्लास का लिंक ट्यूसडे शाम तक, एक दिन पहले मैं लिंक देता हूं, आपके पास जाएगा, आप क्लास अटेंड कर सकते हो। Okay, so we are leaving for today. Anybody has any query to ask, anything to ask? किसी को कुछ बोलना है, कुछ पूछना है? Tata, bye bye. Thank you to all of you. Study hard. Those who are not registered in CIMA, please share your documents so that I can help you for the registration with CIMA Institute. Because till the time you are not registered, you are not getting the assignments, you cannot solve, you cannot appear for the case study exam. तो आपको तभी मिलेगा जब आप रजिस्टर करेंगे, उनको पेमेंट करेंगे, उसके बाद वो लोग थोड़ा दिन बाद आपको असाइनमेंट्स देंगे। ठीक है? Okay, thank you to all of you, take care, tata.